कि यह विडियो और आज मैं दिखाऊंगा कि आप एक रॉकेट को पर्फेक्ली और बिट में कैसे डाल सकते हैं यह बहुत आसान तूटरियल है तो आपको अच्छा लगेगा तो फिर यह हमारे रॉकेट का लेयाऊट है आप चाहिए तो अभी एक स्क्रेंशॉट ले लिए ज चले जाओगे उसके बाद ही आपको टिल्ट करना शुरू करना होगा तो अपरोच हो गया 2000 मेटर अब आप टिल्ट करना शुरू किजिए तो आप मैप में जाकर आप आप उसिस देख लीजेगा तो मुझे थोड़ा छोटा चाहिए मेरा और बिट तो मैंने ज्यादा टिल खरते हैं तो अगरा आपको अपना ऊर्बिट ठोड़ा फ्लैट चाहिए और्थ एकलोस तो फिर आप ज्यादा टिल्ट कर सकते हो अगराप नीचे पॉइंट करोगे तो ओड़का हads कम होगा अगर आप उपर करोगे तो पाल पर ज्यादा hoがगा तो हमारा फाइनल ऑर्बि दिख रहे हैं उसके highest point तक आना है तो highest point यह वाला लाइन इंडिकेट करता है तो highest point है हमारा 59.4 किलोमेटर तो आपको उधर तक आना है तो आप पहले time lapse कर दीजिए तो जब आप अप्रोच कर रहे होगे वह वाले लाइन को time lapse को काम कर दीजिएगा और आप वापस इस line के साथ align हो जाएगा मतलब आपको अपने arrow के top point के साथ इसे align हो जाना है और फिर जैसे ही आप topmost point में आओगे मतलब 59.4 किलोमेटर मेरे वाले में तो आपको engine on कर देना है तो फिर आप दिक्रोगे कि आपका एक perfect orbit आ जाएगा कि जी हां गाइस हमारा अभी एक perfect orbit आ गया है तो यह पूरा गोल है इसमें ज्यादा reflections नहीं है मैं और थोड़ा बड़ा बना देता हूं तो हां तो हमारा perfect orbit आ गया है तो यह बहुत अच्छा tutorial आपको अच्छा लग जएगा देखिए कितना round है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा subscribe कीजिएगा अगर आपके से कुछ information मिला तो हां लाइक कीजिएगा मेरे मैं माइंक्राफ्ट के भी बहुत सारे tutorials डलता हूं तो वह भी जाके देख लीजिएगा मुझे ideas बेचते रहिएगा और ज़रूर वही बात है तो अच्छा लगे तो like और subscribe पीजिएगा तो thank you and have a nice day